गाइस इस वीडियो मैच कवर करने वाले जो आईसीसी cwc का जो सीरीज चल रहा है, मैं आपको बता दूं ये वनडे मैचेस है और ओमान, Namibia, स्कॉटलैंड इन सब टीम्स के बीच ये सब मैचेस खेले जा रहे हैं। अच्छे मैचेस रहते हैं, जो बहुत सालों से खेले उनको पता होगा ये सीरीज बहुत लंबा सीरीज रहता है और काफ़ी ज़बरदस्त सीरीज रहता है। सबसे पहली बात तो प्रोफेशनल मैच है, एक टाइप से इंटरनेशनल मैच ही है, आप समझ के चलिए। सबसे पहला काम जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है, ऐसे मैचेस आपको ही पता है पूरे फील्ड में सबसे ज़्यादा हमने कवर किया और ऐसे मैचेस कोई कवर करता भी नहीं है। देखिए सबसे ज़्यादा मज़ा आता है ऐसे मैचेस खेलने में। तो आप लोग फाइन टीम के लिए Telegram channel ज्वाइन कर लो। उसी समय पर ना टेस्ट मैच है तो उसकी वीडियो अपलोड हो गया, आप लोग जाके देख लेना। ये मैच भी अच्छा ही है, टेस्ट मैच है। हालांकि मैं वनडे मैच ज़्यादा कवर करने में इंटरेस्टेड, बट टेस्ट भी अच्छा ही है। ग्रैंड लीग वालों के लिए तो बहुत अच्छा मैच इंग्लैंड और वेस्ट इंडीज़ का, और ये मैच भी ग्रैंड लीग वालों के लिए अच्छा है। फाइन टीम के लिए Telegram channel ज्वाइन कर लो, फाइन टीम और फाइनल अपडेट के लिए। तो आप लोग फाइन टीम के लिए Telegram channel जरूर से ज्वाइन करें। बस एक रिक्वेस्ट है, फेक मत ज्वाइन करना। मेरे नाम से बहुत सारे फेक चैनल्स बने हुए हैं, आप उनसे दूर रहना। आप एक ही Telegram channel ज्वाइन करना जिसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ। बस डिस्क्रिप्शन बॉक्स ओपन करना, लिंक पे क्लिक करना, पहला लिंक पे, और Telegram channel आप सिंपली ज्वाइन कर लोगे। तो Telegram channel जरूर से ज्वाइन करना, फाइन टीम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ऐसी टीम आपको और कोई देगा भी नहीं और सबसे अच्छी टीम हम ही देंगे, तो जरूर से ज्वाइन कर लेना। एंड अब बात करते हैं, मैं इंपॉर्टेंट चीज़ें कवर अप करूँगा, ज़्यादा लंबे वीडियो शूट नहीं करना चाहूँगा। मैं आज लास्ट मैच स्कोर नहीं देख रहा, ठीक है। तो ये जो मैच है स्कॉटलैंड में खेले जा रहे हैं, ठीक है। अब पहले के जो मैचेस हुआ करते थे वो कभी ओमान में देखा करते थे, आज स्कॉटलैंड में। पहले जो मैचेस नहीं हुआ करते, जो लास्ट ईयर जो cwc था वो खेला गया था ओमान में और Namibia में खेला, विंडोक में खेला गया था, आपको याद होगा। तो वहाँ वो सब मैच, बट इस बार स्कॉटलैंड में मैचेस खेले जा रहे हैं, इस चीज़ का ध्यान रखिए। और शायद ये ना इस सीरीज़ का मेरा पहला मैच होना चाहिए, क्योंकि लास्ट दो मैचेस मैंने कवर नहीं किए इतन, हाँ याद है मुझे नहीं किए, बट अच्छा मैच है। और ये मैच स्कॉटलैंड में है। पिच रिपोर्ट की हम बात करें तो ये जो विकेट है कैसा विकेट है थोड़ा सा देख लेते हैं। हम्म, हम्म, पिच रिपोर्ट अभी आया नहीं है, जैसे ही आएगा मैं आपको टेलीग्राम पर शेयर कर दूंगा। और हाँ, बारिश वगैरह के चांसेस है, सॉरी, लेकिन हाँ बारिश के चांसेस है, इतना याद रखिएगा। पिच रिपोर्ट आपको टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा, ठीक है, क्योंकि अभी आया ही नहीं है तो कहाँ से दे दूंगा। निकालना चाहते निकाल, बट पिच रिपोर्ट मुझे फ्रेश पिच रिपोर्ट चाहिए होता है। एवरेज अगर बात करें तो एवरेजली इस विकेट पे अभी एक न्यूट्रल आप विकेट समझ के टीम क्रिएट करना। और टोटल इस विकेट्स पे अभी तक ग्यारह विकेट गिरे हैं टोटल अभी तक, लास्ट मैच की हम बात करें तो, जिसमें से स्पिनर्स को मिले थे दो विकेट, पेसर्स को नौ विकेट मिले थे। कैसे पेसर्स को थोड़ा ज़्यादा बॉल वाला है। टॉस यहाँ पे जो भी बंदा टॉस जीता है पहले बॉलिंग ही किया है भाई, और वही जीता है। एक भी मैच यहाँ पे जिस बंदे ने टॉस जीता है पहले बैटिंग नहीं किया, एक भी मैच नहीं, इतना याद रखिएगा। ओमान की हम बात करें batting order में, तो इनकी टीम दस ओपनिंग करेंगे प्रतीक, जो कि टीम दस से हालांकि आउट ऑफ फॉर्म प्लेयर है, बट बड़े लेवल पे प्रेजेंट किया जा सकता है। अच्छा प्लेयर टीम से जिस दिन फॉर्म में आ गया एक अच्छी इनिंग खेल के दे सकता है।
मैंने ख़राब प्लेयर है, लेकिन हाँ फॉर्म के मामले में बहुत ही ख़राब चल रहा है प्रतीक का। बहुत मौका दिया टीम ने, मिडल ऑर्डर में भी भेजा, उसमें भी सक्सेस नहीं मिला। बट आजकल अब ओपनिंग कराया जा रहा है, ओपनिंग में भी ये वैसे तो पेशे से एक ओपनर ही है, लेकिन फिर भी कुछ नहीं कर पा रहे। कश्यप प्रजापति, इनका भी वही हाल है, कभी चलते कभी नहीं चलते। खालिद खेल जो कि टीम से एक अच्छा नहीं खेल लेते हैं। शोएब खान जो कि इनफॉर्म प्लेयर है, अयान खान ये इनफॉर्म प्लेयर, जिसन मकसूद इनफॉर्म है, अकीब लियाज जो कि टीम से आ सकते हैं टीम से, एक सेकेंड। उसके अलावा बिलाल खान है, कलीमुल्ला है, उसके अलावा मेहरन खान है, फयाज भट्ट है। तो ठीक है, आप इनका batting order देखोगे तो काफ़ी लंबा सा batting order नहीं कर दिया यार। बिलाल खान को भी हिटिंग करना आता है, आपको भी पता ही होगा, मेहरन खान को भी आता है। रैफुल्ला वगैरह और समय श्रीवास्तव ये सब बेंच पे रहने वाला है। जय ओड्रा भी, जय ओड्रा का तो सिर्फ फॉर्म खराब चलो बात खत्म करो। समय श्रीवास्तव बेंच पे रहेंगे, इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा Namibia की हम बात करें तो जेन ग्रीन जो कि विकेट कीपिंग करेंगे, मलान कुरे के साथ ओपनिंग करेंगे। जेन ग्रीन हालांकि मैं कंफर्म नहीं करें दोनों ओपनिंग करें, बट हाँ मलान कुरे का फॉर्म आप देखोगे तो बहुत ख़राब चल रहा है। बंदो कैप्टनसी मिला था रिसेंटली, उसमें भी ये सक्सेस नहीं कर पाए, जबकि गैर उसको कैप्टनसी नहीं मिला था, इसको मिला था मलान कुरे, बट उस पर भी कुछ नहीं कर पाए। उसके अलावा माइकल जो कि वरना बैटिंग कर रहे हैं, निकोन डेविन जो कि ओपनर बंदा ज़बरदस्त ओपनिंग करता है, जैन फेलिंग जो कि एक मैच में आए, एक मैच में चांस मिला, ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दिए, ज़बरदस्त प्ले टीम से। गैर दिसमुस है, जोनाथन है, ब्रेंडस कॉलेज है, जैन निकोल ऑप्टेन है, उसके रॉबर्ट ट्रूपमैन है, जैक ब्रशेल है। तो इनका काफ़ी तगड़ा सा मुझे लगा यार इस बार। लॉरेंस को चांस मिला था बट वो बेंच पे ही रहेंगे क्योंकि बहुत ख़राब फॉर्म में चले थे, अभी रिसेंटली चांस मिला था। उसके बाद जेपी कोटेज को भी चांस मिला, लेकिन हाँ ये थोड़ा सा सक्सेसफुल जूस ही निकले थे। जेपी कोटेज अकेला रन बना रहे थे अपनी टीम की तरफ से। सन फेचे चांस मिला था लेकिन एक एवरेज परफॉर्मेंस ही देते। बेन सिकोंग एक एवरेज ही देते। ये जो बड़े प्लेयर्स हैं सब बेंच पे रहने वाले हैं, तो काफ़ी बड़े प्लेयर्स को बेंच पे बैठा रहे Namibia, बट फिर भी काफ़ी तगड़ा लाइनअप। जैक ब्रसेल को चांस मिला है, यंगेस्ट प्लेयर है, बंदा पावर प्ले में विकेट ले लेता है। बाकी जो अपडेट रहेंगे टेलीग्राम पर जूस से शेयर कर दूंगा। Confirm batting order, pitch report, toss update के लिए Telegram channel से ज्वाइन कर लेना। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, लिंक हंड्रेड परसेंट काम करता है। फाइनल टीम आपको मिल जाएगा, टेंशन मत लेना, फ्री है ज्वाइन करना। ध्यान रखिएगा फ्री है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स के लिंक से करना अच्छा रहेगा आपके लिए। और हमेशा नंबर आपको बढ़ता हुआ ही नजर आएगा वहाँ पे टेलीग्राम पे। गाइस बात करें विकेट कीपर, उससे पहले उस वीडियो को जूस लाइक कर देना, जिससे मोटिवेशन मिलता है। प्लीज़ वीडियो जूस लाइक कर दीजिएगा। चैनल सब्सक्राइब कर जिससे वाले आने वाले वीडियो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिले तो सब्सक्राइब करने कंजूसी मत करना, फटाफट से सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन ऑन के ऑल पर सेट कर लेना। देखो पहली बात तो प्रतीक के अलावा अच्छा ऑप्शन है भी तो नहीं दिख रहा ना। जैन ग्रीन है, जेपी कोटेज को चांस मिलता है, वो प्रतीक का फॉर्म लेकिन ख़राब चल रहा है। वनडे मैच है, जिस दिन जैन ग्रीन को मौका मिल गया, ओवर मिल गया, खेले को बहुत अच्छी नहीं खेलता है, मुझे भी पता है वो बंदा, इतना याद रखिएगा। तो जेन ग्रीन एक अच्छा पिक लग रहा है मेरे साइड से तो भाई, क्योंकि अगर टीम पहले बैटिंग किया तो शायद जेन ग्रीन, बट प्रतीक को भी इस बार फिर मौका मैं दे रहा हूँ। फॉर्म लेकिन ख़राब चला, मैं पहले ही बोल रहा हूँ भाई, इसमें बचा के। कश्यप प्रजापति देखो प्लेयर ज़बरदस्त है लेकिन आउट ऑफ फॉर्म रहता है। जो जो स्मिथ भाई ये जो प्लेयर है ना, मतलब मोस्ट फेवरेट प्लेयर होगा Namibia का अगर आप लिस्ट निकालोगे तो।
जैसा नाम है वैसा फॉर्म भले ही ना चल रहा हो, रिसेंटली पिक किया था फॉर्म बेकार चल रहा है। बट प्लेयर मतलब साल 2000 में बात करूँ ना, अगर आप बाईस का भी देखोगे ना तो सबसे तगड़ा प्लेयर था। तेईस में भी, तेईस तो नहीं बट हाँ बाईस में ज़बरदस्त में था। इक्कीस बाईस, पहले उन्नीस बीस में तो ज़बरदस्त फॉर्म में था, बट अब तो आजकल पता नहीं क्या हो गया जे स्मिथ को, कुछ करता ही नहीं है, ना बैटिंग मिलता है ना बॉलिंग मिलता है, बंदे को क्या ही करेगा मुझे समझ नहीं आ रहा है। पिक कर लेता हूँ बट फिर भी कुछ नहीं करता, बॉलिंग से भी कुछ नहीं कर रहा है, दिक्कत यहाँ पे है ना। और रन भी बना रहा है तो कुछ ज़्यादा बड़े नहीं खेल नहीं रहा है। प्लेयर ज़बरदस्त है, फिर बैटिंग करे वो मत देखो, प्लेयर ज़बरदस्त है, पिक कर लेना चाहिए। नीचे माइकल वगैरह है जो कि टीम से लोग पिक कर रहे हैं, फॉर्म लेकिन एवरेज ही चल रहा है, कुछ ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी फॉर्म नहीं है। इससे अच्छा मैं जे जे स्मिथ के साथ ही खुश हूँ, मुझे चाहिए माइकल। शोएब खान वगैरह है, खालिद के लिए ये सब पिक कर सकते हो, लेकिन ये सब बात की बात है, मैं ये सब पिक नहीं करता। मैं यहाँ जे जे स्मिथ के साथ क्योंकि थोड़ा फेवरेट प्लेयर भी है और बड़ी इनिंग खेलने में और पावर हिटर है बंदा। टी ट्वेंटी रहता है तो लास्ट ओवर में देखते हो क्या करता है। अकीब लियास किस्मत साथ दिया था, आज बॉलिंग भी कर ले, लेकिन बॉलिंग नहीं कर रहा है। उसके अकीब के समूह से जैन, उसके अलावा जिसन मकसूद है, जैन फेलिंग फॉर्म अभी आ गया बंदा, रिसेंटली टी ट्वेंटी खेला तो उसमें भी अच्छा फॉर्म में था। मेहरान खान अच्छा फॉर्म में चल रहा था रिसेंटली। अयान खान बड़ा प्लेयर है वैसे तो, बंदा कुछ भी कर लेता है, बैटिंग बॉलिंग जो दे दो कर लेगा बंदा। इनके पास दो चार चार बॉलिंग lineup है, बट अयान खान फिर भी बॉलिंग कर लेता है, ठीक ना। चाहो तो कवर करके चल सकते हो, कोई ख़राब प्लेयर नहीं है। अयान खान बड़ा प्लेयर है भाई, पिक कर ले तो वनडे मैच है ना, बैटिंग आ ही जानी है और जल्दीबाजी करता भी नहीं है, फिफ्टी प्लस स्कोर करता है। उसके लिए बिलाल खान बड़ा प्लेयर है, रूबेल ट्रम्बेन अच्छा प्लेयर है, कलीमुल्ला देखो कलीमुल्ला टीम से कलीमुल्ला को पिक कर सकते हो, पिक कर लेना चाहिए क्योंकि पावर प्ले में बॉलिंग करता है। ब्रैंडस कॉलेज अभी रिसेंटली अच्छा फॉर्म में चला और ये सबसे बड़ी बात है एक्सपीरियंस बॉलर है, पिक कर लेते हैं। जैक ब्रेसल ज़बरदस्त, एक मिनट, अब इलेवन पे किसको पिक, बहुत बड़ा कंफ्यूजन आ गया है क्योंकि जैक ब्रेसल को पिक करूँगा तो पावर प्ले विकेट लेने वाला ही बंदा है, तो उसको तो पिक करना ही चाहिए मेरे साइड से। लेकिन लोग बोलेंगे ये फयाज भट्ट वगैरह, देखो अभी बहुत ज़्यादा कंफ्यूज है इलेवन पे। देखो खुद से देखो ना, कलीमुल कलीमुल्ला जो टीम से ज़बरदस्त प्लेयर है, इसको ड्रॉप कर रहा हूँ बट ये प्लेयर तगड़ा है। फयाज भट्ट पावर प्ले में विकेट लेने वाला बंदा, वो डेथ में बॉलिंग कर लेता है, हालांकि वनडे मैच डेथ ओवर नहीं देखा जाता, बट फिर भी मैं जैक ब्रेसल के साथ इसलिए ज़्यादा प्रेफर कर रहा हूँ, देखो यंगेस्ट प्लेयर भी है और पावर प्ले का ज़बरदस्त इस्तेमाल करता है। जब विकेट लेता है तगड़ा विकेट लेता है। अगर आपको लग रहा है कि ओपनर्स का विकेट गिरेंगे इनकी टीम से, जैसे कश्यप प्रजापति प्रतीक का विकेट लेंगे तो एक ही बॉलर वो विकेट ले सकता है, वो है जैक ब्रेसल, क्योंकि पावर प्ले बॉलिंग करेगा वो ओपनिंग करेगा, न्यू से स्टार्ट ये करेगा। तो यही बंदा है जो कि मुझे लग रहा है विकेट्स लेके चाहेगा। देखो मुझे बताना ये टीम कैसी है। अभी देखो मैं इस टीम में कुछ ना कुछ चेंजेस तो मैं करूँगा। हालांकि जैक ब्रेसल को कमज़ोर मत समझिए, ये प्लेयर नया है और यंगेस्ट है, लेकिन बंदा को पावर प्ले में बहुत अच्छे से इस्तेमाल करते टीम, बहुत अच्छे से पाँच ओवर पावर प्ले में ही डलवा देते लोग।
अच्छा प्ले टीम से। कैप्टन से बात करें तो देखो हमेशा लोग गैर दुश्मन, देखो बड़ा प्लेयर है मैं मानता हूँ, उसको सी बी सी कर सकते हो, लेकिन टीम चेस करे ना, देखना Namibia अगर पहले बॉलिंग करे तो आंख बंद करना और कैप्टन कर देना गैर दुश्मन। अगर टीम पहले बैटिंग करे Namibia तो तो भाई आपके लिए आकिब इलियास से अच्छा ऑप्शन मिलेगा नहीं कैप्टनसी के लिए। कोई बंदा का ना दस ओवर कन्फर्म है, इसका कन्फर्म रहे ना रहे, इसका कन्फर्म रहे ना रहे, इस बंदे का दस ओवर कन्फर्म है, आकिब इलियास का दस ओवर कन्फर्म है प्लस वरना बैटिंग कन्फर्म है, ये आपको ही पता होगा ना होना चाहिए। तो ये बंदा ज़बरदस्त है आकिब इलियास, लेकिन लोग क्या कर रहे हैं, थोड़ा सा रोटेशन करने की कोशिश कर रहे हैं। मैं भी ऐसे जा रहा हूँ, बट देखो मैं परसों बताऊँ, आकिब इलियास को मैं हमेशा कैप्टन करता हूँ। आकिब इलियास बहुत तगड़ा हीटर टाइप का प्लेयर है और पहली बात तो दस ओवर बॉलिंग उसका कंफर्म रहता है, कुछ भी कर लो। गैर हो सकता है कि तीन ओवर बॉलिंग करे, दो ओवर बॉलिंग करे, सात ओवर बॉलिंग करे, लेकिन ये बंदा दस ओवर बॉलिंग करेगा। बट क्या है कि गैर उसका फॉर्म अच्छा चल रहा है, रिसेंटली हम लोग बहुत कैप्टन कर चुके हैं, इसलिए मैं अपना कैप्टन गया हूँ। सेम डे कॉन्टेस्ट बुक का तो सेम टीम से रिसेंट फॉर्म मत देखना आकिब इलियास का, क्योंकि सबसे तगड़ा उसी का होगा। सेम डे कॉन्टेस्ट बुक का तो सेम टीम से करने जा सकते हो आप, चाहो तो सी बी देखो रोटेशन करोगे भी ना तो उन्नीस बीस का ही फर्क आएगा, ज़्यादा नहीं, दोनों ही तगड़े प्लेयर्स हैं, दोनों ही। आकिब इलियास थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा मतलब कि पावर हिटर अच्छा तो बॉलिंग अच्छा कर लेता है, बट गैर थोड़ा सा एक्सपीरियंस बंदा है, इतना याद रखना। टीम परफेक्ट है, थोड़ा सा मैं न्यूट्रल टीम क्रिएट किया हूँ। अगर आप चाहो ना तो बैटिंग थोड़ा सा और स्ट्रॉन्ग कर सकते हो, जैसे माइकल को पिक कर सकते हो, बट वो सबका क्या है कि फॉर्म रहता नहीं है, आते हैं दस बारह रन के अंदर आउट हो जाते हैं, इसलिए मैं पिक नहीं किया। मैंने उन्हीं प्लेयर्स को पिक किया हूँ जो कि आपको मिडल ऑर्डर में ज़बरदस्त बल्लेबाजी करके आपको दे सकते हैं। टॉप ऑर्डर चलता ही नहीं है, एक पिक किया हूँ प्रतीक वगैरह, और टॉप ऑर्डर ऐसा नहीं कि नहीं है, देखो टॉप ऑर्डर है आपके पास, प्रतीक हो गया, आकिब इलियास हो गया, उसके अलावा गैर दुश्मन भी टॉप ऑर्डर तक आ ही जाते हैं, तो ये सभी अच्छे हैं। देखते हैं जैक ब्रेसवेल के ऊपर एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश करेंगे, लेकिन मुझे लगता है कि स्टार्टिंग विकेट लेंगे, इसीलिए एज ए कैप्टन गैर दुश्मन वाइस कैप्टन आकिब इलियास। स्मॉल की टीम है, बट आप इसे मेगा ग्रैंडली ग्रैंडली में यूज़ कर सकते हो, इस मिनी ग्रैंडली में तो यूज़ कर ही सकते हो, थोड़ा सा रोटेशन करके, जैसे कि आप कैप्टन किसको कर सकते हो, जैन फेलिंग को कर सकते हो, बिलाल खान को कर सकते हो, ये जो दो ज़बरदस्त कॉम्बिनेशन है। ब्रेंडस को एक्सपीरियंस बंदा है, जैक ब्रेसल को कोई नहीं पिक कर, हमने पिक करके चला। चलो मिलते हैं टेलीग्राम फाइन टीम के साथ, टेलीग्राम चाहे जूसे ज्वाइन कर लेना और सब्सक्राइब जूसे करके रख लीजिएगा, और कोई डाउट हो तो नीचे जूसे कमेंट कर देना।